नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल। आज आपको मैं दिखाता हूँ कि आप किचन की सब्जी से कैसे आप बीज कलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने पंपकिन का सीड, कद्दू का सीड दुकान से, जो सब्जी की दुकान है उसमें से मैंने लाया। आप स्क्रीन में देख सकते हैं लेफ्ट साइड में। और इस बीज जो आप लाएँगे उसको अच्छी तरह से आप धो लें, दो तीन बार आप पानी से अच्छी तरह से धो दें। उसके ऊपर जो स्लाइम का लेयर है ये हट जाना चाहिए। और उसके बाद दो तीन बार पानी से वॉश करने के बाद, धोने के बाद आप इस बीज को धूप में सुखा सकते हैं एक दिन दो दिन, और आप इसको कलेक्ट करके रख सकते हैं। कोई बंद कोई बोतल में रख सकते हैं या फिर डायरेक्ट भी आप उगा सकते हैं। और ये पंपकिन की सीड देखिए, जो ऊपर वाली जो तैर रही है, इस तरह के तैरने वाली सीड को हम हटा देंगे और नीचे जो सीड बैठ जाती है उस सीड को हम उगाने के लिए काम में लाएंगे। ये देखिए, आप स्क्रीन में देख सकते हैं कैसे मैंने जो पंपकिन से जो सब्जी वाले बेचने वाले हैं उनसे से मैंने ये पंपकिन का सीड लाया है। और आप कोई भी कद्दू खरीदें तब आप इस तरह से बीज समेत लाइए। और बीज देखिए, जो ऊपर वाली जो हल्की वाली है इसको मैं हटा देता हूँ। ये जो हल्की वाली है इसको मैं हटा दूंगा। नीचे जो बैठी हुई है उस कद्दू के जो बीज हैं उसको आप रख लें और उस तरह से आप इसको उगा सकते हैं। ये मैं अपने kitchen garden में उगाने वाला हूँ और इसमें आपको मैं बताता हूँ कि बहुत अच्छे कद्दू आएंगे। कोई चिंता वाली बात नहीं कि आप सीड स्टोर से ख़रीद रहे हैं कि या फिर आप घर से ये बीज ले सकते हैं, लेकिन बीज की जो क्वालिटी है वो अच्छी होनी चाहिए, तो थोड़ी मोटी होनी चाहिए, थोड़ी भारी होनी चाहिए। और ये बीज आप सुखा लें और इस सुखाने के बाद आप इसको आसानी से लगा सकते हैं। दूसरा जो है आप करेला, जो करेला आप घर में यूज़ नहीं होता, ख़राब हो गया, यानी कि ये पक गया करेला, आप बेकार हो गया, इस तरह का जो मैच्योर करेला है इसमें देखिए लाल लाल पकी हुई सीड्स है इसके अंदर, बीज जो है इस तरह के बीज में निकाल लेता हूँ। अगर मैच्योर करेला है तो आप पकी हुई नहीं भी है तब वो भी बीज आप ले सकते हैं। और ये सीड्स जो है बिल्कुल मैच्योर है, आसानी से आप निकाल सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल तरीका दिखाता हूँ, पूरा वीडियो आप देखिए तो आपको मैं ये पांच जो बताता हूँ कि कैसे कैसे आप दिखाएंगे, ये आप देखते रहिए। और इससे मैं बीज निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मैच्योर है, ये पका नहीं है अभी, लेकिन इसके जो बीज है अंदर, ये बीज अंदर पक गए हैं और इसको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। कलेक्ट करने के बाद इसमें पानी डाल के इसको थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। उसके बाद ऊपर जो कोटिंग है, ये कोटिंग हम हटा देंगे इसमें से, ताकि इसमें से बीज निकाल सके। ये देखिए, मैंने और भी कुछ करेले मेरे ख़राब हो रहे हैं तो इसको से मैं निकाल लेता हूँ। चलिए देखते हैं, इस तरह से और भी बीज निकाल लेते हैं। उसके ऊपर एक मोटी लेयर कोटिंग होती है, वो कोटिंग हटानी पड़ेगी। वो कोटिंग हटाने के बाद आप इसमें से बीज को निकाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने बीज ले लिया है इसमें से। अब इसमें मैं क्या करूँगा, इसमें पानी डाल दूंगा। पानी डालने के बाद करीब एक दो घंटा एक डेढ़ घंटे तक आप इसको इसी पानी में रहने दें। उसके बाद जो है आप इसको थोड़ा मसल लें। मसलने के बाद उसके अंदर से हार्ड सेल वाले आपके जो करेले के बीज हैं वो निकल आएँगे। बाज़ार से जो करेले के बीज खरीदते हैं करीब करीब सेम क्वालिटी के करेले के बीज आपको इसी से मिल जाएँगे। ये देखिए मैं कोटिंग हटाता हूँ, ये देखिए अंदर से ये बीज निकल आई करेले की, ब्राउन कलर की, हल्की ब्राउन कलर की, ये आसानी से निकल जाते हैं और इसमें से बीज कलेक्ट हो जाते हैं। इसको आप धूप में सुखा सकते हैं। ये देखिए बीज मेरे कलेक्ट हो गए हैं और बहुत अच्छे तरीके का क्वालिटी होता है। और उसको मैं दिखाऊंगा कि आपको कैसे इसको उगाना है। बहुत वैसे तो डायरेक्ट आप इसको मिट्टी में लगा दे सकते हैं, पौधा 10-15 दिन में निकल आएगा। अगर आप बहुत फास्ट ग्रोइंग करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको तरीका दिखाता हूँ कि कैसे आपको बहुत तेज़ इसका पौधा 4-5 दिन के अंदर आप इसके पौधा मिट्टी में उगा के कैसे तेज़ तरीके कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ क्या करना है आपको। ये देखिए तीसरा जो है ये मैं आपको दिखाता हूँ कि ये आ, मिर्ची का है, हरी मिर्च जो पकी हुई है हरी मिर्च, उसको आप ले लें और इसको काट लें। ध्यान रखें कि आप मिर्ची को काटने के पहले नारियल का तेल हाथ से अच्छी तरह से लगा लें और उसके बाद ये मिर्ची निकल निकालने के बाद साबुन से 3-4 बार हाथ धोने के बाद हाथ पोंछ के फिर से नारियल का तेल यूज़ करें, नहीं तो क्या हो गया बहुत हॉट मिर्ची होती है तो आपको जहाँ भी आँख में लगेगी तो वो तेज़ जो है आपको झाल लग सकती है आँखों में या हाथों में। तो ध्यान रखें बच्चों ये काम नहीं करें क्योंकि ये काफ़ी हाथ में काफ़ी झाल लग सकती है। तो ये रहा पूरा मिर्ची आप निकाल लें इसमें से, और मिर्ची निकालने के बाद आप ये देखिए इसको आप सुखा ले सकते हैं और बहुत अच्छे पौधे निकलते हैं इसमें से और मिर्चियाँ भी बहुत होती है। ये आप धूप में सुखा लें एक दो दिन, उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ। दोस्तों टमाटर अगर आपके पास पके हुए हैं घर में है तो ये टमाटर आसानी से इसमें से जूस निकाल लीजिए। पक्के हुए बिल्कुल जो पक्के हुए टमाटर अच्छे क्वालिटी के, उसमें से अच्छी तरह से जूस निकाल लीजिए। ये देखिए मैंने जूस निकाल लेता हूँ, 4-5 टमाटर का मैंने जूस निकाल लिया है। अगर आप एक दो टमाटर का भी जूस निकाल लेंगे तो उसमें इतने बीज हो जाएगी। उसमें क्या करें, समान मात्रा में इसमें पानी डालें। पानी डालने के बाद इसको थोड़ा सा हिला लें चम्मच से। चम्मच से मिलाने के बाद इसको आप रख देंगे फर्मेंट होने के लिए, करीब ऐसे ढक के रख दें, करीब 3 दिन तक इसको ढक के रख दें ताकि इसके जो बीज के ऊपर जेली का कोटिंग है वो थोड़ा फर्मेंट होके गल जाए। तो उसके बाद मैं बीज कलेक्ट करूँगा। इसको 3 दिन इसे रख, रख दे देते हैं। 3 दिन बाद इसको मैं दिखाता हूँ। दोस्तों 3 दिन हो गया है, फर्मेंट हो गया। अब मैं इसका क्या करूँगा, एक चलनी लेके उसमें से छान के बीज को मैं अलग कर लूँगा। ये देखिए मैं आपको तरीका दिखाता हूँ। इसको अच्छी तरह से आप धो लें पानी से, टैप वाटर से धो लें और ये बीज आपके बिल्कुल तैयार हो गए। अभी आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसमें से बहुत अच्छे क्वालिटी के आपके निकल आएंगे पौधे। ये देखिए तैयार हो गया। अब मैं दिखाता हूँ कैसे इसको ग्रो करना है। बहुत ही आसान है। कभी कॉम्पोस्ट ले लें, कॉम्पोस्ट और सॉइल का मिक्सचर, उसमें ये बीज को जो है छिड़क छिड़क दें।
आप 40-50 बीज छिड़क देते हैं तो आपको एक काफ़ी सारे पौधे हो जाएँगे इसमें से। मैं आपको दिखाता हूँ, पौधे निकाल के भी दिखाऊँगा आपको। ये देखिए, इसके ऊपर क्या करेंगे आप, जो मिट्टी है, मिट्टी उसके ऊपर जो मिट्टी ने आपने बोया उसी मिट्टी से उसको कवर कर दे। कवर करने के बाद पानी डाल दे, पानी डालने के बाद सेमी शेड में रख दे पाँच छः दिन। इसमें से आसानी से पौधे निकल जाएँगे और ये पौधे आप उगा के बहुत बहुत टमाटर ले सकते हैं। आप चाहे तो गमले में भी उगा सकते हैं या फिर kitchen garden में भी उगा सकते हैं। इसको मैं पानी छिड़क देता हूँ। पानी छिड़कने के बाद इसको आप सेमी शेड में रखने के बाद जब पौधे निकल आए तो आप बिल्कुल इसको धूप में रख दें और धूप में रखने के बाद इसके पौधे निकल आएँगे। चलिए मैं देखता हूँ।
ये देखिए मैंने कोहड़ा या कद्दू का बीज इन्होंने कलेक्ट कर लिया ये, और यहाँ पर कुछ मिर्ची के बीज है, ये भी बहुत अच्छी तरह से जर्मिनेट कर जाते हैं। और ये करेले के बीज है, करेले का बीज का अगर बहुत फास्ट जर्मिनेशन आपको कराना है तो इस तरह के जो करेले के बीज है, मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो बीज लीजिए, ये ब्रॉड साइड है, ये फिर कौन नुकीला साइड है, ये ब्रॉड साइड है, ये नुकीला साइड है। अब इसको क्या करना है, जो ब्रॉड साइड है उस साइड में एक नील कटर आप लीजिए, कोना मैंने थोड़ा सा काट लिया है। इस तरह से आप काटने के बाद दो घंटे पानी में भिगो कर रख दीजिए। पानी में भिगोने के बाद आप इसको ग्रो कर दीजिए, तीन चार दिन में ये पूरा आपका ग्रो हो जाएगा। तो इस तरह से आप करेला के बीज को उगा सकते हैं। और टमाटर मैंने यहाँ पर उगाया था, यहाँ पर चूहे ने खराब कर दिए हैं काफ़ी सारे। ये टमाटर के मैंने तीन चार दिन बाद इसको आ, मेरे जो kitchen garden है उसको ट्रांसप्लांट कर दूँगा। मैं आपको दिखाऊँगा कि कितने कितने टमाटर होते हैं। तो आप कोई भी टमाटर लेके, बाजार के टमाटर लेके आप आसानी से उसको उगा सकते हैं ये लॉकडाउन पीरियड में। और बैंगन मैंने कुछ किया था बैंगन का, लेकिन ये जो बड़ा वाला बैंगन है इसके बीज अच्छा नहीं निकला। आप जो छोटे वाले बैंगन है, अगर इसके बैंगन का जो बीज है, अगर पीले कलर के बीज है, ये तो बीज पक्के नहीं है, जहां पर पक्के हुए बीज हैं बो सकते हैं। इस तरह जो बीज है, पीले अगर वाले बीज है, ये देखिए पीले वाले बीज है, और ये पीले वाले बीज निकाल सकते हैं इस तरह से देखिए। और इस तरह से आप बीज को निकाल के सीधा आप बो सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूं कैसे आप बोएँगे। एक बैंगन आपके लिए काफी है, कोई भी छोटा बैंगन। मेरे पास बागान में बड़े बैंगन तो है, लंबे वाले और चौड़े वाले, बड़े वाले, सात तार सारे तरह। ये छोटे वाले बैंगन नहीं है मेरे पास। ये छोटे वाले बैंगन का बीज मैं लगाने जा रहा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। और वो बाद में मैं ग्रो करके आपको इसके पौधे में से बैंगन लेके भी दिखाऊँगा मैं आपको कि कैसे आप पौधे में से बैंगन ले सकते हैं। और ये देखिए, ये जो पक्के हुए हैं, पीले कलर के बीज होने चाहिए, पक्के हुए बिल्कुल। इस तरह से बीज मैं ले लेता हूँ। एक बैंगन से कम से कम 400-500 पौधे आप तैयार कर सकते हैं। ये मिट्टी और कंपोस्ट का मिश्रण है यहाँ पर, इसको थोड़ा सा हटा लीजिए और उसमें ये जो बैंगन के बीज है मैं इसमें डाल देता हूँ, छिड़क देता हूँ पूरे बीज।
और इसमें जैसे हमारे टमाटर के पौधे लगे हैं, उस तरह से इसमें भी आपके जो पौधे हैं, ये सात आठ दिन में पूरे इसमें पौधे भर जाएँगे। और इसका मैं बाद में आपको इसको छिड़क के कवर कर दें। और इसके बाद इसमें आप पानी डाल के सेमी शेड एरिया में रख दें। पाँच सात दिन में इसमें पौधे में से सीड जर्मिनेट कर जाएँगे। तो ये रहा पूरा तरीका। आप इस बंद में लॉकडाउन पीरियड में आप लगाइए पंपकिन या कद्दू, बहुत अच्छे, ये भी मैं लगाने वाला हूँ अपने kitchen garden में। कद्दू, मिर्च लगाइए, हरी मिर्च, लाल मिर्च, आप करेला लगाइए, बहुत आसान है करेला लगाना। टमाटर लगाइए। ये देखिए पौधा करीब तैयार हो गया ट्रांसप्लांट करने लायक गमले में, और ये बैंगन लगाइए। तो ये पाँच बीज आप लगाइए आसानी से इस लॉकडाउन पीरियड में। उम्मीद है आपको बहुत बहुत सक्सेस मिलेगी। मेरी दावा है कि इसमें सारे में आपको फ्रूट्स आएँगे, सब्ज़ी आएँगे। कोई डरने वाली बात नहीं है कि आपकी जो मेहनत है ये जाया जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ये बिल्कुल आपका काम करेगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आता लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Gardening Is My Passion में नए हैं तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरह के मैं गार्डनिंग के टिप्स एंड ट्रिक्स आपको देता रहता हूं। आपको इस चैनल में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आप आते रहिए चैनल में, रोज रोज मैं जानकारी देता रहूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।